आज बिधान सभा का मौनसूल सत्र का पहला दिन है और पहले दिन ही हमने जो प्रदेश में बिगड़ती कानुन व्यवस्ता पर नियम स्ताशट के अंतरगत स्थाजन प्रस्ताव के लिए आध्यक्ष मौद्य से आग्रय किया था और जिस प्रकार से आप सब देख रहे हैं कि पिछले कल ही एक गटना बद्दी में होती है और 14-15 लोग तीन लड़कों की पिटाई करते हैं डंडे से पिटाई करते हैं उनमें से एक की मौके पर वहां पर मौत हो जाती है एक पीज़ए में एडबिट है एक पंचकुला के हॉस्पिटल में और दोनुं गंभीर हैं और यह गटना एक गटना नहीं इस प्रकार की गटनाओं का क्रम बहुत लंबा चोड़ा हो गया पिछले और दो साल के कारेकाल में और इससे पहले हाली में आप देख रहे होंगे कि बिलासपूर में गटना गटित होती है कि वहां पर कोट के कमप्लेक्स में पंजाब से हायर की हुए गुंडे लाए गए और उन्होंने फाइरिंग की और फाइरिंग से एक नौजवान वहां पर गाहिल होता है और इस बात को लेकर के भी ये जुरूरी है कि जो बहाँ से गुंडे लाने वाले लोग थे उनमें से एक पूरव विधायक का बेटा है और जिस प्रकार से और भी बहुत सारी नेकों घटना है हिमाचल पति इस में यहाँ पुलिस चौकी के अंदर पुलिस ठाने के अंदर है गफ़ो लोग घुशकरके वह आफ़रा तफरी कर रहे हैं род कर हमारे पुलिस के कंट्रोल रूम के सामने वहां पर एक यूबक की हत्य हो जाती है अन्यकूं क्रम इस परकार के हैं जिसके कारण हिमाचल परदेश में कानुन व्योस्ता डाम की कोई चीज नहीं रह गए और हिमाचल परदेश में पूरी सरकार ने पुलिस को किसी और काम में लगाते रखा है भारती जनता पार्टी के विपक्ष के विधायकों को प्रताडित करना उनके फोन की रिकॉर्डिंग करना और इसके अलावा हमारे चूने वोई विधायकों को चार-चार घंटे पूलिस स्टेशन पर बिठा करके उनको प्रताडित करने के लिए इसकाम में लगाते रखा हुआ है और कुछ लोगों को इतनी सुरक्षा दे रखी है जेट प्लस की कैटेगरी से भी जादा है चाहे वो सीपेस हैं चाहे वो चेर्मेन है कोई भी आदमी जो है वो जो है वो सुरक्षा के बिना नहीं है आगे पाइलेट चलती है पिछे एसकॉर्ट चलती है पुलिस ऐसे काम म ले रखी है जहां एक भी कुर्सी बैठने के लिए उनके पास नहीं है ना कोई काम है अखिरकार यह हो के रहा है अब जिस प्रकार से मानिये मुख्या मंत्री और संस्थिकार मंत्री जी ने जवाब दे करके इस सारी चर्चा को डाइवर्ट करने की कोशिश की मेरा यह मानना है कि ना मुख्या मंत्री जी एक हंबीता से ले रहे हैं और जहां मुख्या मंत्री जी इस बात कर जिकर कर रहे हैं कि हिमाचल परदेश में चिट्टे के और जो ड्रग पैडलर्स हैं ड्रग के जो माफिया है यह उसे जुड़ा हुआ मामला जुड़ा हुआ जिस समर्जी से हो लेकिन कारवाई तो कानून के मताविक होनी चाहिए अभी तक जो जानकारी मिली है बद्दी वाले मामले में तीन लोग को गिर्फतार किया गया वो बाकी 15 लोग कहां जिनकी वीडियो बनी पड़ी हुई है जो पिटाई करते डांग से सिर पे मार रहे हैं और चौक पर मार रहे हैं सब के सामने मार रहे हैं वो लोग को ने हैं वो भी ड्रग माफिया हैं लेकिन सरक्षन उनको प्राप्त है इस कारण से अभी तक उनकी गिर्फतारी नहीं उपाई है उनमें से चुना जा रहा है कि किस आजमी को गिर्फतार करना है और किसको नहीं करना है इसलिए इस चर्चा की बहुत बड़ी आफशक्ता थी आज सारे कारेवाइश थागित करके इस विशय पर चर्चा होना बहुत लाज़मी पूरे प्रदेश पर में जिस परकार की हत्त्याएं बलातकार की गटनाएं और ड्रग्स का तो परचलन इस परकार से बढ़ ग मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि घटने ड्रग से जूड़ी हुए तो यह कोई अची ख़बर है क्या है तो ऐसे में आज इस पर चर्चा नहीं देना हलागे मुझे लग रहा था दक्ष्मोदे जी का मन बन रहा था लेकिन सरकार के दवाव में मुख्यमंत्री और पारलिमेंट मुख्यमंत्री कि जी कृब यह था ज्या हुए एंची देना है तो यह कोई जी का मुख्यमंत्री कोईशट पारलिमेंट जी कि घए जी कोईवाव मुख्यमंत्री और पार दिए टिन कि जी कोईश्य।